पॉलिवूट की दबंग खान यानि की सल्मान खान को लेकर एक बेहत बड़ी खबर सामने आ रही है जानकर एक लियाव सभी को बता दें कि सल्मान को राजस्थान हाई कोट से बड़ी राहत मिल गई है काला हिरन शिकार वा आम्स एक्ट मामली में कोट से लगातार सत्रा बार हाजरी माफी ले चुके हैं सल्मान तो वहीं अब सल्मान खान को लेकर खबर सामने आ रही है कि सल्मान को जोदपुर हाई कोट से बड़ी राहत मिली है दरसल सलमान कल कोट में पेश होने के लिए जोद पर नहीं जाएंगे जानकरी के लिए आप सभी को बता दें कि सलमान खान को लेकर खबर ये आई है कि सलमान खान ने हाई कोट में याचिका दायर कर कोट वर्चुली उपस्तित होने की इजाज़त मांगी थी वहीं सलमान की इस याचिका को स्विकार कर लिया गया है सलमान की इस याचिका पर हाई कोट के सीजे इंदरजीत मोहनती वा जस्टिस मनोजगर्ग की खंडपीट ने सुनवाई की तो वहीं सलमान को राहत भी दे दी जानकारीक लिए आप सभी को बता दें कि सलमान को जहां एक और 6 फरवरी शनिवार के दिन कोट में व्यक्तिगत दौर पर पेश होना था तो वहीं अब सलमान जोधपुर नहीं जाएंगे सलमान को जिला एवं सत्र जिला जोधपुर नियाले में 6 फरवरी को पेश होना था ऐसे में देखा जाए तो अब सलमान को काला हिरन शिकार मामले में ये बड़ी राहत मिली है हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज